अबीने तक कमल हसन ने बयान जाए कि नातुराम गोड से पहले आतंगवादी थे आप क्या कहेंगे बगवा आतंगवाद को लेके आप पे ब्यारोप लगते रहें पहले पुरी दुनिया ने जिनको अमन का एक ऐसा चारेक्टर माना एक ऐसा शक्सियत माना कि जिसको साध्वी प्रग्या कहती है कि उनका जो कातिल है बॉट से वो राश्ट्रवादिली था है और आगे भी धाएगा उनको उन्होंने नैश्नलिस्ट कहा जबके गांदी जी के लिए कुल मिला करके उन्होंने दिफे हुगी है क्या कहने जाएगे है साध्वी प्रग्या कि इस बयान की हम बहुत ही कड़े अलफाद में निंदा करते हैं इसकी मदमत करते हैं ये बिलकुल गलत बयान है उनका ये घदारी और देशतगर्दी को फरोग देने वाला बयान है ये कभी भी ऐसे लोग मुहिब्बे वतन नहीं हो सकते ऐसे लोग जो देश के भक्त होने की दावा करते हैं जो बाते करते हैं तो वो कभी भी सच्चे नहीं है उसने अच्छा कहा कह दिया उसके दिल के अंदर जो बुराई है वो पता लग गई बरतन के अंदर वही चीज़ शलकती है जो बरतन के अंदर होती है इसी तरह पर जो उसके दिल में है जो उसके दिमाग में है उसने वही बात कही है और साथवे परग्या नहीं कहीं पता नहीं साथवे परग्या के जो उस्ताद कौन कौन होंगे वो भी यही बात करते होंगे और गौटसे ने जिसने गांधी जी कुमारा तो वो भी एक बड़ा देशतगर्द था और उसने ये बहुत गलत किया था और उस जैसे जो लोग हैं वो गड़ार भी हैं वो देश के वफादार नहीं हैं और किसी भी तरह से हम उनको मुहिप वतन नहीं कह सकते हम उनको किसी भी तरह से वफादार नहीं कह सकते उसके उपर साथवे पर अग्यों कीस चले लेकिन केस चलाने والोंगे इस्तिवासा के लोगोंगे और तफ्तिश की जो एजंसिय थी उनोंगे केस को साही नहीं चलाया उन्होंने सुबूत पेश नहीं किए उन्होंने वीडियो रिक्राडिंग पेश नहीं की उन्होंने गवा पेश नहीं किये जान बूज कर उसको रियायत दिलवा कर उसको बाहर कराया गया लेकिन चलिए वो तो एक मरहला है अदालत ने लिखा अदालत ने उसको बरी करते वक्त या रहा करते वक्त ये लिखा कि मुझे दुख है कि इस तिखासा ने पूरे सुबूत पेश नहीं किये और मजबूर होकर मुझे इसको रहा करना पड़ रहा है ये अदालत ने लिखा उसके परग्या के लिए और दूसरे जो घद्दार हैं मुल्क के जिनोंने देशतगर्दी फैलाई है उनके लिखा कोट ने लेकिन उसके बावजूद दूसरी बात ये है कि पार्टी ने बीजे पी ने उसको भोपाल पार्लिमेंटरी हलके से उसको अमीदवार बनाया ऐसे गलत इनसान को एक गलत औरत को जिस पर देशतगर्दी का इल्दाम है जिसने मुल्क के अंदर गद्दारी को पहलाया है बनाया ये डवल गलती है और लगता ही है कि इस पार्टी के अंदर भी कोई सूच बूच नहीं है और ये देश भक्ती होने का खाली इनका नारा है लेकिन ये हकीकत में देश भक्त है नहीं तो साथवी परग्या के जो बयान है हम उससे मदम्ट करते हैं ऐसे लोग कुछ भी कर लें लेकिन वो महिब्यवत्र नहीं हो सकते ये मुसल्मानों को الزाम देतेे कि मुसल्मान घदार है मुसल्मान ऐसा है मुसल्मान गदारी का काम नहीं किया और इंशालला आइंदा भी नहीं नहीं करेंगे लेकिन सादवी परग्या जैसे लोगों से होशयार रहने की जरुदात है administration को भी होश्यार रहने की जरूट है कब ये बवंडर कर दें कब ये फसाद करा दें कब ये मुसिबत खळी कर दें ये बड़े खतरनाक लोग है इन से होश्यार रहने की जरूट है और जहां तक मुसल्मानों का तालुख है तो मैं मुसल्मानों से यही को हूँगा, बिल्कुल गवराने की दरुवत नहीं, बिल्कुल फिकर करने की दरुवत नहीं, हमें अल्ला ताला की मदद मिली है और मिलती रहेगी इंशालला, और वो ही होगा जो अल्ला ताला चाहेगा, तो जीत हमारी होगी, जीत हमारे अमारे के पूरी तरह से एमान के साथ जिन्दा रहना है और ऐसे लोगों से हुश्यार रहना है और मैं हकुमत से भी अपील करूंगा, सरकार से भी अपील करूंगा, कि ऐसे बयानात देने वालों का सख्त नोटिस लिया जाए, ये मुल्क के वफादार नहीं है, मुल्क के घदार हैं हिंदुस्तान के घद्दार हैं और ऐसे लोग कभी भी खत्रा बन सकते हैं इनको किसी भी तरह से इनके उपर F.I.R. दर्ज हो के इनको जेल में डायला जाए और जो लोग इनके फॉलोवर हैं जो लोग इनके फॉलोवर हैं और मानने वाले हैं उन पर भी गहरी नजर रखने जाए नरेंदर मोदी ने भी आलागे इमाम साथरी पर गया कि इस बयान को मैं कभी भी जिंदीगी भर माफ नहीं करूँगा जो उनने गांडी जी को लेकर और गॉट से कि हमायत में जाए तो नरेंदर मोदी ने भी उनको ये कहा है तो क्या ये भी एक पॉलिटिकल इस्ट है और हमें उम्मीद है को वो माफ नहीं करेंगे और हमें उम्मीद है कि पार्टी उसके खिलाफ एक्शन लेगी सिर्फ ये नहीं होता कि पार्टी ये कह दे उन्होंने माफ ही मांग ली या पार्टी ये कह दे ये तो उनका परसनल बयान है परसनल उनका वियू है ऐसा नही और जब तक ऐसे लोगों के खिलाफ कारवाई नहीं होगी पार्टी के उपर ये धपा लगा रहेगा और ऐसे लोग मुल्क के अंदर कोई अच्छा माहूल नहीं बनाएंगे बलके माहूल को खराब करने का काम करेंगे लहादा ऐसे लोगों पर खानूनी कारवाई होनी चाहि और अच्छे और बुरे लोगों की पहचान होनी चाहिए बहुत बहुत शुक्रिये अमाम साब तो ये पूरी बात के उपर इमाम साब ने डॉक्टर मुफ्ति मुकर्म ने पूरी तरीके से उस बयान को जो साथवी प्रग्या ने हिमायत में दिया गौट से की जो गांदी साबदी जा जाने के इस बात को लेकर कि पिले जी ने बीयान को में किसी की में पर चाविल को कभी मांदी करूम माम मने करूं बताने कर्यों कि बयाद में दूश्स потok कर अब तक गांदीко के से एक खिए से विस्त मिपने करने एक हिमाकत नहीं तो और क्या है तो कुल मिला करके डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम ने भी इस दीज को पूरी तरह से सखत अलफाजों में मजब्मत की है अबीने तक कमल हसन ने बयान दिया कि नाथुराम गोड से पहले आतंगवादी थे अब की वो चुनाओं में ऐसे लोगों को जवाब दे दिया जाएगा अबीने तक कमल हसन ने बयान दिया कि नाथुराम गोड से पहले आतंगवादी थे आप क्या कहेंगे बगवा आतंगवाद को लेके आप पे प्यारोप लगते रहें पहले वो चुनाओं में ऐसे लोगों को जवाब दे दिया जाएगा